हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। पिछले वीडियो में मैंने ये कुर्ता पजामा आपको बनाना सिखाया था। आज मैं इसके मैचिंग का पटका और इसकी पगड़ी बनानी आपको सिखाऊंगी। तो ये इसके लिए मैंने ये ग्रीन कलर की अपनी ऊन ली है और वाइट कलर की, दोनों कलर की ऊन लेके इसमें पहले मैं पगड़ी के लिए इसमें ये मैं फाइव नंबर के लिए बना रही हूँ। तो इसमें फिफ्टी फाइव चैन लेके मैं आपको दिखाती हूँ। ऐसे सिंपली फिफ्टी फाइव चैन लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने फिफ्टी फाइव चैन ले ली है। अभी थ्री चैन लेके और इसमें हर एक चैन में डबल क्रोशिया करके मैं आपको दिखाती हूँ। सिंपली कुछ नहीं करना है, बस हर एक चैन में डबल क्रोशिया करना है, जो मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपना राउंड बना लिया है, फर्स्ट राउंड इसमें। अभी सेकंड राउंड बीच में मैं इसका एक ग्रीन ग्रीन से बनाऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये स्लिप not लगा के एक हाफ डबल क्रोशिया से पूरे उसमें लाइन बनाने हैं। हमें यहाँ से रिटर्न नहीं, यहाँ से इसको नहीं मोड़ना, हमें यहीं से इसको बनाना है दोबारा से कट करके उनको। अभी देखो टू चैन लेके और हर एक देखो हम इसमें नहीं डालना, आगे से नहीं डालना, हमें पीछे वाला जो हमारे चैन के पीछे वाला होता है, ये देखो ये लास्ट वाला, ये पीछे वाला, यहीं से डाल के हमें हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। हर एक चैन में हाफ डबल क्रोशिया बनाना है, ठीक है। तो मैं ये आपको बना के दिखाती हूँ पूरी रो ऐसे बनाना है, ठीक है। तो मैं ये रो आपको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं अपना ये हाफ डबल से पूरा राउंड कंप्लीट कर लिया है। अभी मैंने यहीं पे इसको कट कर दिया है। अभी दोबारा से मैं यहीं से स्टार्ट करके इसमें एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी हर एक चैन में वाइट कलर से, जो मैं आपको बना के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको बना लिया है। अभी मैंने इसकी ये थ्री रो बनाई है। एक हाफ डबल क्रोशिया मैंने बीच में बनाया और सेंटर में दोनों में, सॉरी सेंटर में तो हमने हाफ डबल क्रोशिया बनाया है और साइडों में डबल क्रोशिया बनाया है। अभी मैं जो हमने ऊपर हिस्सा रखना था उसको ऊपर रखना है और जो नीचे रखना है उसको नीचे रखना है। और इसको सेंटर में देखो, ये सेंटर में रख के इसको ऐसे क्रॉस करेंगे।
और ये पीछे ले जाएंगे इसको, इस वाले हिस्से को भी पीछे ऐसे, और इसको यहाँ से मैं सीलने से पहले आप इसको अपने कान्हा जी को एक बारी पहना के देख लेना। ये देखो, ये हमारा आ गया पगड़ी का लुक। तो मैं आपको ये पूरा सील के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको रेडी कर लिया है, इसको सील के चारों तरफ से सील लिया है। अभी मैं इसको इसी की मैचिंग की बना रही हूँ कुर्ते पजामे की, तो मैं इस पर स्टोन से इसको सजाऊंगी। और उससे पहले मैं आपको ये एक पटका बना के दिखाती हूँ। ये मैंने सिक्सटी चैन लेके और इसमें हाफ डबल क्रोशिया हर एक चैन में करूँगी, जो मैं आपको करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने पटके के लिए ये इसमें सिक्सटी चैन ली है, क्योंकि ये हमारा पाँच नंबर के कान्हा जी हैं। और इसमें ये टू चैन छोड़ के थ्री चैन पे मैं ये हर एक चैन में डबल क्रोशिया करूँगी। ठीक है, तो मैं आपको ये करके दिखाती हूँ। हर एक चैन में डबल क्रोशिया आपको करके दिखाती हूँ। ये देखना फ्रेंड्स, मैंने इसकी थ्री रो बना ली है। जैसे हमने अपनी पगड़ी में डिज़ाइन बनाया था वैसे ही डिज़ाइन हमने पटके में बनाया है। एक डबल क्रोशिया, फिर हाफ डबल क्रोशिया और फिर डबल क्रोशिया। तो आप इस पे डिज़ाइन बनाना चाहते हो तो कुछ भी इस पे डेकोरेशन कर सकते हैं। पगड़ी पे मैं आपको करके दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी डेकोरेशन करके दिखा दी है। आशा करती हूँ कि आपको ये समझ में आ गई होगी। ये पगड़ी, ये पटका, पजामा और ये हमारे कान्हा जी का कुर्ता। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.